दुनिया का सबसे खूबसूरत पौधा वाटर प्लांट हयासिंथ यानी कि जलकुंभी मुझे यहीं से मिली। और ये क्या है? ये है Lucknow में बहती हुई गोमती रिवर यानी कि गोमती नदी। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो हम लोग यहाँ पर बोटिंग कर रहे थे गोमती नदी में और यहाँ पर बहुत अच्छा लगता है और हर गार्डनर्स को प्लांट्स की तलाश होती है। तो मुझे भी दिख गए यहाँ खिले हुए फूल। ये देखिए नदी के साइड में जहाँ पर बोट अक्सर करके बांध दी जाती है, दूर दूर तक फैले हुए ये प्लांट। ये लोग ज़्यादातर इसको डिस्ट्रक्टिव मानते हैं क्योंकि ये बहुत बुरी तरीके से पानी के ऊपर फैल जाती है, लेकिन इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और आप इसको सिर्फ नदी में नहीं, इस खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट को, परमानेंट प्लांट को अपने घर में ग्रो कर सकते हैं बहुत आसानी से, फ्री में। और ये बहुत खूबसूरत होता है, फ्लावर्स तो आप देख सकते हैं। और ये घर में एक छोटे से पॉट में भी सिर्फ पानी में ग्रो करेगा। इस वजह से मैंने बोट वाले भैया से इसको तुड़वा लिया है और अब मैं इसको घर लेकर जाऊंगी। तो घर आते आते इस पे लग गया काफ़ी टाइम और ये रखी थी बैग के अंदर। तो बैग में रखने से ये बिल्कुल ही मुरझा गई थी क्योंकि पानी से इसको बाहर निकाल लिया। और वहीं से मैंने पाए कुछ और प्लांट्स। ये शायद स्पाइडर प्लांट है या रिबन ग्रास है, मैं पहचान नहीं रही हूँ, आप बताइएगा। मैं इसको बाद में ग्रो करूँगी। फ़िलहाल मैंने क्या किया था कि इसको मुरझाया हुआ देखकर पानी के अंदर डालकर रख दिया था। और चलिए फर्टिलाइज़र तो हम बनाते ही रहते हैं, घर में जो कुछ मिल जाए। तो ये फटा हुआ दूध है, पौधों में डालने के लिए लाए थे। रात हो गई तो मैंने नहीं डाला। और यहाँ पानी में मैंने हयासिंथ यानी जलकुंभी के इस प्लांट को रख दिया। अब देखिए थोड़ा थोड़ा सा ये सही हो रहा है और इसके पत्ते काफ़ी फ्लैशी हैं, ग्रीन हैं और बहुत ही शाइनी है। कितने खूबसूरत इसका शेप है इसकी पत्तियों का। और फूल में आपने देखे कितने अच्छे आते हैं इसके अंदर। तो हम इसको एज अ aquatic plant होता भी यही है, ग्रो करेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए इसके लिए हम पॉट चूज़ करते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। तो इस तरह का कोई एक आप टब ले लीजिए, उसमें जलकुंभी को इस तरह से रख दीजिए। मल्टीप्लाई भी इसको कर सकते हैं, जिसकी जड़ें हैं इसी हिसाब से इसके पार्ट बना लीजिए, कट कर लीजिए। और थोड़े थोड़े दिन में इसके जो पानी में डूबने के बाद ये पत्ते सड़ने लगते हैं, जिसकी वजह से फंगस क्रिएट हो सकती है और पौधा ख़राब हो सकता है। तो सूखे सूखे पत्तों को हटाते रहिए। ये इसमें जो इस तरह से ट्यूबर जैसे हैं, इसी की वजह से पानी में जलकुंभी फ्लोट करती है, यानी तैरती रहती है और इसी के ऊपर पत्ते हैं। और इसमें एक स्टॉक आता है जिस पर फ्लावर्स आते हैं।
पॉट आप चाहे मिट्टी का लीजिए या सीमेंट का, थोड़ा चौड़ा हो और पानी इतना आ जाए कि जड़ें उसमें डूबी रहें और इसको सनलाइट में ही रखिए। सनलाइट में ही इसमें अच्छे से फ्लावरिंग होती है। और अगर आप चाहते हैं कि इसमें पानी में मच्छर वगैरह ना हो तो ऑयल, कोई भी ऑयल आप ले लीजिए, या तो कोकोनट ऑयल लीजिए, गरी का तेल, और इसमें दो बूंद डाल दीजिए, जिससे कि मच्छर वगैरह इसमें नहीं पनपेंगे। ये वाटर प्लांट है, सिर्फ पानी में रह सकता है और इसमें मिट्टी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप चाहें तो इसके बॉटम पर थोड़ी सी चिकनी मिट्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ पानी भी इसमें रख सकते हैं और पानी को थोड़े-थोड़े दिन में बदलते रहिए ताकि इसमें फंगस क्रिएट ना हो। मुझे तो ये फ्री में ही मिल गया है और मैंने इसको ग्रो कर लिया है। अगर आपको ये कहीं नर्सरी पे मिले तो आप ले आइए, वरना इसी तरीके से ये तालाब या पानी में कहीं होता है, आप वहाँ से इसको निकाल कर ला सकते हैं। इसके सूखे पत्तों से आप कलेक्ट करके खाद बना सकते हैं। इसकी खाद बहुत जल्दी बनकर तैयार होती है। बड़े-बड़े जो भी तालाबों में इसके ये है, आजकल इसका काम शुरू हुआ है और इससे खाद ही बनाई जाती है। इस वजह से ये एक बहुत बेकार सा प्लांट नहीं, बहुत अच्छा प्लांट होता है और इसके पत्तों में न्यूट्रिएंट्स भी बहुत होते हैं। तो आप भी इसको ग्रो कीजिए और फ्री के प्लांट को मल्टीप्लाई कर कर के दूसरों को भी बांटिए और इसकी फ्लावरिंग को एंजॉय कीजिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। फिर मिलते हैं एक।